नमस्कार दोस्तों आप सभी का फिर से स्वागत हैं टेक्नोलोजिक लिडा चनल में आज का वीडियो जो है पूर रहेगा स्टॉर्ट प्रोसीजर्स पर यानि कि e-commerce में यूज होने वाले कुछ स्टॉर्ट प्रोसीजर्स हैं जो फंडामेंटली आप लोगों को सीखने चाहि की जिसकी फीस है 600 रुपीज लेकिन यह कोर्स सिंपल कोर्स नहीं है मेरी जर्नी है 10 to 16 years की जर्नी है और वो मैं सिर्फ और सिर्फ जो है आप लोगों को 600 रुपीज में प्रोवाइड गर रहा हूं इसके वीडियोज आप लोगों को मिल जाएंगे और आप लोगों को पूर है आप लोगों को सिर्फ लोगों को पे करने हैं इस हो अनली 600 रुपीज और लोगों के पास courses जो है आप लोग उसे देख सकते हैं तो 600 rupees आप लोग कहीं पर भी जो है अगर देखेंगे तो बहुत कम price मैंने रखी है आज हो सकता है इसकी fees 600 rupees हो लेकिन कल हो सकता है इसकी fees 1000 rupees कर दे जाए one time fees है एक बार pay करना है लेकिन lifetime access है आप लोगों के पास और साथ ही बहुत सारे courses आप लोगों को आगे जल कर जुड़ते जाएंगे इसमें वहाँ पर जल कर आप लोगों को extra piece पे नहीं करनी है जो इस membership में include है ठीक है तो membership में बहुत सारे चीजे हैं जो include है और scratch place पर मैं आप लोगों को लेकर चल रहा है जोइन करना चाहता है कोई तो वीडियो की description box में जाएए वहाँ पर एक Google form का link है उस Google form के link को आप लोगों को फिल करना है फाइनली आप लोगों की membership जो है स्टार्ट हो जाएगी चलते हैं store procedures के उपर और आप लोगों को बताते हैं कि कौन-कौन से store procedures e-commerce के applications में यूज किये जा सकते हैं लेकि यह हमारी membership है और इसमें आप लोगों को professional जो projects है वो मेरा dream है कि मैं आप लोगों को जो चीजे सिखा रहा हूं वो professional तरीके से सिखा हूं लेकिन पहले आप लोगों के लिए fundamentally मैं चीजों को तयार कर रहा हूं और उसके बाद में आप लोगों को एक lifetime journey जो है वो मैं आप लोगों को शेयर करना चाहता हूं तो इस course के मादम से मैंने वो चीजे शेयर की हैं आप लोगों से यहाँ पर है project based courses in all technologies in just 600 रुपीज 600 रुपय में आप लोगों को बहुत सारी technologies पर videos मिलने वाले हैं यहाँ पर .NET Core जो वो completely ready हो चुका है और मैंने बहुत अच्छा जो है यहाँ पर शिखाया आप लोगों को और बहुत अच्छे reviews मुझे मिले हैं तो .NET Core complete हो चुका है .NET Core के साथ मैंने entity framework core का model first approach यूज किया है यहाँ पर entity framework core के बहुत सारी queries हो चुकी है और साथ ही मैंने SQL server भी use किया है तो SQL server भी आप लोगों का इसमें include है यहाँ पर उसके बाद में मैंने .NET Core के बाद में मैंने REST API को थोड़ा समझाया ताकि मैं इसी चीज को REST API को Blazor के अंदर काम में ले सकूँ as a front end तो मैंने MVC के बाद में just front end में .NET Blazor को select किया ताकि मैं front end बना सकूर आप लोगों को बताऊं कि complete full stack आप लोग ऐसे बनाएंगे instead of आप लोग razor views जो है मैंने MVC के अंदर काम में लिया लेकिन फिर भी मैंने as a front end Blazor आप लोगों को पहले बताया उसके बाद में आप लोगों को मैंने rest API को complete सिखाया कि कैसे rest API हम लोग बनाएंगे ताकि हम लोग उसको उसी rest API को चाहे वो MVC का razor views हो चाहे वो angular हो चाहे वो react हो चाहे वो jquery या js हो उसमें कैसे काम में लेते हैं यह सारी चीजे मैंने rest API के अंदर पुट की है और यह complete fundamentally tutorial मैंने आप लोगों को बताया है उसके बाद में मैंने इसी चीज को एक project के माध्यम से angular में भी पताने कि अभी जो है procedure चल रहा है until unless वो authentication authorization पे पहुंच चुका है और वो भी complete हो जाएगा bookshop का project fundamentally आप लोगों के जो react के tutorials है वो भी start हो चुके हैं तो यहां तक ही journey खत्म नहीं होती है एक बार basically मैं आप लोगों को यह सारे tutorials एक बार provide करना चाहता हूं ताकि आप लोगों को full stack development मिल जाए कि यस अगर हम लोगों को कोई भी technology में काम दिया जाता है तो हम लोग इस तरीके से उस चीज़ को कर सकते हैं सीख सकते हैं ठीक है उसके बाद में हम लोग यहां पर जो roadmap होता है complete roadmap होता है वो भी आगे start करेंगे जैसे आप लोगों का azure का हो सकता है आप लोगों का machine learning का हो सकता है तो यह जड़नी लगातार चलती रहेगी और इसके फीस सिर्फ one time आप लोगों को pay करनी है that is only 600 आज इसकी फीस 600 है लेकिन मैं कल की guarantee नहीं लेता हूं कि कल कितनी फीस होगी इसकी हो सकता है कि time के according इसकी फ जो भी चीजे मैंने आप लोगों को इसमें सिखाई है वह बहुत ही ज्यादा strong है और अगर companies में आप लोग काम करते हैं तो अगर आप लोग टूरियल भी पकड़ लेते हैं कि बस मेरे को यही करना है यही सीखना है तो वह भी आप लोग बहुत अच्छे तरीके से सीख सकत ठीक है और unlimited time तक आप लोगों के पास access रहेगा ठीक है तो यहाँ पर है HTML, jQuery, CSS, SQL और इससे ज्यादा courses में जब list में add होगा तो यहाँ पर add होते जाएंगे लेकिन वो रहेंगे एक technology wise ही एक technology stack wise ही ऐसा नहीं है कि हम लोग jump करके किसी भी other technologies पर चले गए है वो नहीं रहेगा इसके बाद में इसमें mobile applications और add हो सकती है इसमें ml.net add हो सकता है, azure add हो सकता है, kafka add हो सकता है तो यह सारी technologies जो है वो इसमें add हो सकती है लेकिन based on time की हम लोग पहली यह cover करेंगे उसके बाद में हम लोग आगे चलेंगे ताकि आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को आसान तर procedures पर ताकि आप लोगों को पता चले कि e-commerce में हम लोगों को store procedures कैसे कैसे use करने होते हैं कौन कौन से store procedures जो टॉपली आप लोग उसमें add कर सकते है अपनी e-commerce application में आज का वीडियो बहुत ही जादा interesting होने वाला है और यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा र करता है तो यहां पर बात चल रही है store procedures की और यहां पर मैं लगभग लगभग e-commerce में होने वाले जितने भी actions हैं उनके उपर एक store procedure का एक series लेकर आया हूँ तो यह वीडियो जो है पूरा देखेगा और क्योंकि यह वीडियो जो है आप लोगों के लिए हो सकता है कि e-commerce applications को बनाने में बहुत जल्दी बहुत ही ज्यादा help करता हूँ सबसे पहले हम लोग जानते हैं एक product के बारे में माल लीजे कि अगर आप लोगों को यहां पर एक product add करना है तो product में होने वाले जितने भी fields हैं जैसे कि अगर हम लोग बात करें product name की description की price की stock की category id की और category date की sorry created date की और यहां पर आप लोगों के पास जो product name है वो string type का होगा description string type का होगा price जो decimal type की होगी stock का मतलब ही होता है कि कितनी quantities जो है आप लोगों की उस product की यहां पर आप लोग add कर रहे हैं category id यानि कि वो कौन से category से belong करता है और कब यह product जो है आप लोग create कर रहे हैं इसके लिए आप लोग यहां पर use करते है as begin और begin का मतलब होता है कि आप लोग अपने SQL statement की सुरुवात कर रहे हैं और begin यानि end का मतलब यह होता है कि आप लोग अपने SQL की जो statement की जो सुरुवात है वो खत्म कर चुके है that is end यहां पर आप लोगों के पास लिखा होगा set no count on यह बहुत ही समझना कि set no count on का मतलब क्या होता है बहुत कुछ लोग जो होते है set no count on off भी रखते हैं और यहां कुछ लोग लिखते ही नहीं है उसका मतलब यह होता है जब मैं इस store processor को execute करूँगा तो यहां पर यह लिखा हुआ मिलेगा that is कि one row affected, two row affected, three row affected तो उसका मतलब यह होता है कि आ अगर आप लोगों ने set no count on कर दिया तो इसका मतलब है कि आप लोगों को counting नहीं चाहिए है आप लोग अपनी queries को fastly execute करना चाहते है तो अपने store procedure में यह जरूर डाले जहां पर आप लोग return में कुछ नहीं चाहते है कि कितनी queries जो है update हो चुकी है यहां पर basic rules से लेकर मैंने store procedure के series start की है last videos में मैंने आप लोगों को दिखाया था store procedures के बारे में तो यहां पर देखे product name description price stock category id इस परकार से आप लोग insert कर सकते है ठीक है अब बात रही update की तो यहां पर similar like that update का statement आप लोगों को use करना है और यहां पर कोई भी अंतर जो है create product और update product में सिर्फ और सिर्फ और update product को साथ में भी लेना चाहते हैं जहां पर आप लोगों के पास parameters होंगे जैसे product name description तो product id भी आ सकता आप लोगों के पास अगर product id आप लोगों के पास है तो यहां पर आप लोगों if लगा सकते है if product id exists अगर product id 0 से बड़ी है या 1 है तो आप लोग जो है update यूज कर सकते हैं तो यह last video में मैंने आप लोगों को if and else बताया था based on product id तो यहां पर आप लोग जो है जैसे मैंने create add product किया वहां पर आप लोग यहां पर यह भी लिख सकते है जैसे set no count on आप लोगों ने लिख दिया अब मैं माल लिजे कि यहां पर मैं product id add कर देता हूं simple यह बहुत ही तरीका है आप लोगों को इन दोनों को handle करने का जैसे माल लीजे मैंने यहां पर लिखा product id और यह मैं integer में लिखता हूं तो मैं caps में लिख देता हूं equals to by default इसमें डाल देता हूं null ठीक है null यह zero जो है वो हम लोग इसमें insert दा सकता है ठीक है by default मैंने इसमें null डाल दिया value और यहां पर मैं इसीज को check कर सकता हूं दोनों के लिए store procedures तो यह आप लोगों की यहां पर काम करेगा कि आप लोग कितना इसीज के लिए active हैं इसीज को सोचने के लिए कि आप लोगों को क्या store procedures में लिखना है तो यहां पर अगर आप लोग यह लिखते है product id is null माल लीजे तो आप लोग इसे begin कर सकते हैं ठीक है और यहां पर इस चीज को end कर सकते हैं उसके बाद में आप लोग यहां पर else लिख सकते हैं अगर यह product id नल नहीं है तो फिर से आप लोग begin कर सकते हैं और आप लोग update statement जो है वो यहां पर लिख सकते हैं ठीक है जो नीचे लिखा गया आप लोग यह statement जो है यहाँ पर भी लिख सकते हैं, तो यह दो तरीकों से handle करने का है, अगर आप लोगों के पास product ID आती है, parameter से, तो आप लोग उस तरीके से उस इस को handle करेंगे, otherwise नहीं आती है, तो आप लोग उस तरीके से उस इस को handle करेंगे, ठीक है, अब दूसरा जो store procedure है, वो यहाँ पर है class order, कोई भी आदमी अगर आप लोगों के लिए order class करता है, तो उसके लिए आप लोग क्या assume करके मानेंगे, कि customer ID होगी, उसकी order date होगा, total amount होगा और order detail होगी, अब आप लोगों ने देखा कि यहाँ पर order detail कुछ अलग ही define क्या गया है, यह user defined table है, तो आप लोगों को अपने SQL के अंदर user defined tables जरूर पढ़ना चाहिए, user defined table का मतलब होता एक virtual table बनती है, जिसका data जो है, आप लोग order detail table में डालना चाहते है, order details is also a table here, यहाँ पर एक table है, order details की, जहाँ पर customer id unique है, order date unique है, total amount unique है, लेकिन order details जो है, वो एक table है, यहाँ पर जहाँ पर एक से जादा रोज जो है, आप लोग इंसर्ट करना चाहते है, by using virtual table, तो यहाँ पर user defined table जिसके में बात करना हूँ, वो है order detail type table, खीक है, order detail type की यहाँ पर एक table बनेगी, जिसके data जो है, जिसमें data जो है, वो insert किये जाएंगे, और यहाँ पर आप लोगों को put किये जाएंगे, तो यहाँ पर देखे, मैं आप लोगों को पूरा समझाने की इकोसिस करता हूँ, कि order class order, कोई order class करेगा, तो customer id unique होगी, एक ही होगी, order date उसी दिन की date होगी, तो बार-बार में हर एक चीज के साथ लिखने की जुरूत नहीं है, that is order header, यहाँ पर यह order header है, total amount जो है, order header में add हो जाएगा, कि इतने amount का total जो है, order add क्या गया है, अब order detail में product की detail आप लोगों के पास आएंगी, इसलिए order detail type जो है, आप लोग एक table बनाएंगे, जिसमें आ product से related details आप लोगों के पास, add the rate order detail में होगी, क्योंकि आप लोगों ने order detail type के थूँ, order details में, यह entries जो है, वो कर दी है, तो यहाँ पर आप लोगों को कुछ नहीं करने की चलोता है, तो आप लोग एक साथ जो data है, वो यहाँ पर use कर सकता है, instead of आप लोग for each loop का use करें, ठीक यहाँ पर देखे, begin transaction है, एक complete transaction को define करने के लिए, आप लोगों ने यह transaction word यहाँ पर use लिया है, यानि कि जब भी अगर मान लीजे कि आप लोगों को order के साथ order detail भी fill करना है, लेकिन हो सकता है कि कहीं किसी बज़ाए से order का transaction फिल्ड हो जाए, तो order detail में यह complete transaction ट्रीट किया ज कर जाएगा, यह transaction ठीक है, तो यहाँ पर begin transaction यूज करें और यहाँ पर committed transaction का भी इस्तमाल आप लोग कर जकते है, insert into order table, सबसे पहले order table में जाएगी data, customer ID, order date, or total amount, यहाँ पर आप लोगों के पास, simply आप लोगों के पास parameters है, customer ID, order date, or total amount, तो यहाँ से order ID जनरेट हो जाएगा order ID जनरेट होने के बाद, उसे हम लोग बहलते है scope identity, scope identity है, automatically generate होती है, that is order ID, इसको हम लोग order ID के अंदर initiate कर देंगे, by using set operator, ठीक है, यहाँ पर आप लोगों के पास insert into order details table होगा, order details का मतलब यह होता है, कि हम लोगों ने declare कर रखा है, that is order details, it's a type of order detail type, order detail type में आप लोगों के table है, जिसमें यह सारे के सारे datas है, ठीक है, तो यह order ID आप लोगों के पास यहाँ से आया है, और आप लोगों ने order details table के अंदर यह सारे के सारे जो data थे, उसको order details के अंदर से निकाले है, और finally आप लोगों ने order details, जो table है, उसके अंदर यह सारे के सारे put कर दिये है, ठीक है, order ID हो गया, product ID हो गया, quantity हो गया, price हो गया and finally update product stock, आप लोगों ने product के stock को change किया by using क्योंकि order हो चुका है, तो stock को change करना बनता है तो आप लोगों ने यहाँ पर लिखा update p, p is what that is product यहाँ पर आप लोगों ने उसके stock को change किया by using p.stock equals to p.stock minus od.quantity od.quantity का मतलब आप लोग यहाँ से निकाल सकते है, that is product ID, ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों के पास जो, क्योंकि inner join है, आप लोगों के पास order details के table, order details जो है, आप लोगों के पास मैंने जैसा की कहा, it's a type of order, detailed type का है, जिसमें आप लोगों के पास product ID है, quantity and price है, तो यहाँ पर जितनी भी quantities आप लोगों की purchase की गई है, उसके साथ आप लोगों की जो stock है, वो minus हो जाएगा, तो यहाँ पर यह simply आप लोगों का inner join दिखाया गया है, और यहाँ पर complete transaction जो है, तो यह आप लोगों में बहुत ही जादा जो है, बहुत सारे लोग सोचते हैं कि complete order कैसे होगा, तो इस तरीके से आप लोगों इसे complete order या begin transaction या commit transaction की form में आप लोगों से check कर सकते हैं, अब आप लोगों को यहाँ पर products by category यहाँ पर आप लोगों को category जो है, देखे product find करना है लेकिन category ID wise आप लोगों के पास आएगी, select statement आप लोगों को use करना है, where use के साथ, तो यह simple है, and the next one is, अगर आप लोगों को product search करना है, तो उसमें आप लोगों को like operator use करना पड़ेगा, ठीक है, यहाँ पर बस इतना सा difference है, search term आप लोगों को लिखना पड़ेगा, उसके बाद में आप लोग percentage यहाँ पर use कर सकते हैं, and the next one, अगर हम लोग देखें, तो यहाँ पर है get order details, अगर आप लोगों को order details निकालनी है, तो आप लोग कैसे निकालेंगे, order details निकालने के लिए आप लोगों को join करना पड़ेगा, देखे, कन कौन से tables के साथ, orders के अंदर क्या-क्या था, customer ID था, amount था, and order date थी, तो उसको हम लोग order details के साथ find करेंगे, क्योंकि हमारे पास order ID, order details में भी है, तो order details के साथ, हमारे पास order details में product ID है, तो इसे inner join कर सकते हम लोग product के साथ, and finally हम लोग यह कह सकते हैं, कि जहाँ पर order ID mentioned हो, तो यहाँ पर यह completely mention किया गया है, कि आप लोगों के पास, जो order ID है, उस order ID wise, आप ल order header निकाल सकते है, order detail निकाल सकते है, product detail निकाल सकते है, by using join, तो यह simple operation है, जो आप लोगों ने यहाँ पर देखा है, and the next one, आप लोगों के पास product को update करने का भी query है, जैसा कि मैंने बोला आप लोगों को, कि update product आप लोग कर सकते है, by using this, product ID, this one, category ID, stock, price, description, and this one, यह simple है, लेक किसी product को आप लोग कर रहे हैं, जिसको आप लोगों को change करना है, and then next, delete product, यह भी बहुत जादा आसान है, and get customer orders, अगर आप लोगों को एक customer के order find out करने है, by using customer ID, तो आप लोगों को where use करना पड़ेगा, जहाँ पर customer ID mention हो, order ID है, क्योंकि हम लोगों को order header table होती है, उसमें customer ID हो interesting है, get top selling products, कौन-कौन से ऐसे products हैं, जो कि top selling होए है, यह interesting है, और यह आप लोगों को निकालना भी चाहिए, ठीक है, क्यों-कौन से product है, जो top selling में है, आप लोगों ने यहाँ पर लिखा सिधा as begin, क्योंकि यहाँ पर कोई भी product जो है, वो, कोई भी parameter यहाँ पर नहीं है, तो आप लोगों ने लिका certain account, उसके बाद में आप लोगों ने queries लगाई, select top 10, top 10 यानि कि आप लोगों को top 10 products आप लोगों को चाहिए, p.id, p.name, उनका चाहिए sum, अब आप लोगों ने quantities जो है, उनको sum कर लिया है, जितनी भी quantities हैं, according to product ID, as total sold, यानि कि जितनी भी quantities हैं, आप ल और आप लोगों के पास उसकी quantity भी है, ठीक है, लेकिन आप लोगों के पास product का name नहीं है, तो product का name product table में है, product ID wise, वो join हो सकता है, so what आप लोगों ने inner join किया, product ID is product ID, and आप लोगों ने उसे group buy कर लिया, ये बहुत बार interesting सवाल है, और आप लोगों का उसमें भी पूछा जा आप लोगों ने यहाँ पर sum.order quantity लिख दिया है तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, आप लोगों को यहाँ पर order ID को, आप लोगों को जो quantity आप लोगों ने लिखा जिसको आप लोगों सम करना चाहते है, माल लीजिए कि वो quantity आप लोगों के पास product की table है, जो order detail table है, उसमें आप लोगों के पास quantity है 1 1 1 1 यहां पर product जो है वो purchase किया गया है जैसे suppose customer ने purchase किया customer ID 1 लेकिन product है 1 वहाँ पर जैसे customer ID हो गया 2 लेकिन product ID सोरी जो quantity है वहाँ पर है 3 ठीक है तो यहां पर आप लोगों को यह 3 और यहां पर यह 1 है यह sum हो जाएगा ठीक है जो की product ID wise होगा ना की customer ID wise तो यह जो product है और यह customer ID वो difference है लेकिन यह product ID और इसकी product ID सेम है तो यह product ID wise ही हम लोगों को group करना है कि एक ही product मुझे show करना है लेकिन उसे total quantity के साथ show करना है इसलिए यहां पर group by p.product ID लगा है साथ में आप लोग इसके बाद में p.product name भी लगा सकते हैं p.product name यानि और भी clarity के लिए है आप लोग यहां पर लगा सकते हैं लेकिन उससे पहले आप लोगों को join करना पड़ेगा ताकि आप लोग tables को join कर सकें यह खरारकी होती है SQL को लिखने की यह आप लोग कह सकते हैं कि पहले आप लोगों को select statement लिखना चाहिए फिर from लिखना चाहिए उसके बाद में inner join आप लोगों को लिखना चाहिए उसके बाद में group ID, order ID आप लोगों को लिखनी चाहिए उनको total करके order vibe ही आप लोगों ने यहाँ पर कर दिया, तो यह सवाल सबसे ज़्यादा आप लोगों का उसमें पूछा जाता है, इंटर्व्यूस के अंदर, top selling products अगर आप लोगों को निकालने हैं, तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, तो ऐसी ही store procedures आप लोगों को लिखने पड़ेंगे, ऐसी ही चीज़ें आप लोगों को SQL queries में बनानी पड़ेंगी, अब आप लोगों को next में हम लोग लेकर सलते हैं, create procedure register customer, customer को register करना है वही insert की query होगी, कोई भी doubt आप लोगों के पास इसमें नहीं होगा, the next one is authenticate customer, customer को authenticate करना है उसके email wise और password wise तो आप लोग सलेक्ट की queries लगा सकते हैं, जो कि एक simple query है, तो यहाँ पर आप लोगों के पास where email equals to email, password equals to password has, okay, the next one आगे चलते हैं हम लोग, add category अगर आप लोगों को करना है, तो simple आप लोगों के लिए रहेगा, update category करना है, category ID wise update हो जाएगा यहाँ पर कोई भी आप लोगों के पास doubt नहीं होगा, delete category करना है, आप लोगों के लिए कोई भी doubt नहीं होगा, तो सबसे पहले आप लोग database बनाईए, store processes बनाईए उसके उपर, ताकि आप लोगों को किसी भी project को बनाने में आसानी हो, the next one is create procedure, get customer details, अगर आप लोगों को निकालनी है कि customer details क्या होगी, and finally आप लोग यहाँ पर simply यह निकाल सकते हैं, simple customer ID wise आप लोग customer details निकाल सकते है, get order history, that's one, यहाँ खर्राप लोगों को select करना है, कि माल लीजे कि आप लोगों को अपनी ही order history निकालनी है, तो order जो Customer Id होगी वो आप लोगों केウ świat र्कॉस में लगेगी, 안돼, लेकिन आप लोगों को order history निकालनी है, तो customer की details के साथ आप लोग customer की detail निकालनी है, तो अगर आप लोग देखें यहाँ पर तो order जो table है वो order detail के साथ जो होती है वो किसके साथ जुड़ी भी होती है order ID के साथ जुड़ी भी होती है तो आप लोगों को order table को order detail table के साथ जोड़ना होगा by using order ID अब लोगों ने order ID के साथ उसको जोड़ दिया है and then order details जो टेबल है वो product के साथ उसकी product id wise जुड़ी होती है तो आप लोग product भी निकाल सकते हैं वहाँ पर and then finally आप लोगों ने लिखा कि उस customer की detail मुझे चाहिए है जो की customer id wise है and then finally आप लोग अगर ये भी निकालना चाहते हैं कि order date wise वो descending हो तो order date wise भी आप लोग से descending कर सकते हैं तो ये एक आसान सा तरीका है किसी चीज को करने का and then next one हम लोग चलते आगे reviews के लिए क्योंकि reviews भी लिखाई जा सकते हैं product के उपर तो जाहिर सी बात है product id होगी customer id होगी ratings होगी कि कितनी number of ratings आप लोग उसे देना चाहते है number comment होगे and review date होगी कि कब ये review जो है वो लिखा गया था and finally ये add करना है तो हम लोगों को insert statement लगाना पड़ेगा तो ये simple statement हम लोगों ने यहाँ पर use किया है आगे चलते है update reviews, reviews को update करना है तो वही review id होगी review की एक id बनेगी ratings होगी and the comments होगे and यहाँ पर आप लोग लेख सकते हैं कि review id wise उसे आप लोग change कर सकते है and the next one आगे चलते है delete review आप लोग कर सकते है उसके बाद में है यहाँ पर delete review का है option आप लोग ये देख सकते है उसके बाद में आप लोगों के पास है कि अगर आप लोगों को product reviews find करने कि इस product के reviews कितने customer wishlist यहां पर आप लोग एक customer की wishlist भी बना सकते हैं और उसे find भी कर सकते हैं कि कि कितने जो customer wishlist में क्या क्या है customer की ID वाइज आप लोग उसे निकाल सकते हैं wishlist में क्या क्या चीज़े हैं तो आप लोग यहां पर देखें यह भी एक simple सी query है कोई hard and fast rule इसमें नहीं है add to wishlist आइटम दिखेंगे तो आप लोग get customer wishlist आसानी से निकाल लेंगे by using customer ID जो आप लोगों ने यहां पर देखा है अगर आप लोगों को product की ID के साथ customer की ID जो है वो निकालनी है तो आप लोग यहां पर देखें wishlist में जो product होगे उसमें product ID होगी wishlist में तो product निकालेंगे तो आप लोगों को product की table के साथ उसको joining करना पड़ेगा and फिर customer ID लगा सकते है और added date जो है order by descending आप लोग कर सकते है ठीक है यहां पर आप लोग add to wishlist यह भी एक आसान तरीका है remove from wishlist यह भी एक आसान है add customer address, customer के address को add करना है तो customer ID, address line 1, address line 2, city, state, postal code, country, created date यह भी आप लोग यूज कर सकते है किसी को join करना है तो आप लोग जैसा कि मैंने कहा कि if else conditions बगरा लगा सकते है वो बहुत ही आसान है जैसा कि मैंने अभी अभी आप लोगो को product के लिए बताया था कि कैसे आप लोगो को एक ही store procedure में product को product ID wise update कर सकते है और create कर सकते है तो वो भी आप लोग यहां पर लिख सकते हैं तो यहां पर यह जो मैं आप लोगों को दिखाया यह simple-simple जितने भी है मैंने आप लोगों को almost दिखा दिये हैं इससे जादा complicated जो है धीरी-धीर में start करूंगा ताकि आप लोगों को बहुत ही जादा चीजों को समझने में आ एड डिस्काउंट कोड है तो यहाँ पर देखे कोड है description है discount percentage कितना start date क्या है and date क्या is active है या नहीं है तो एड गरने का तो formula वही है जो आप लोगों का है अब यहाँ पर है देखे apply discount code किसी भी product के ऊपर अगर आप लोगों को discount code apply करना है तो आप लोग कैसे apply करेंगे that is order id and discount code यह आप लोग parameter से लेंगे तो order id आप लोगों के पास होगी और discount code आप लोगों के पास होगा right अब discount code आप लोगों ने यहाँ पर from discount code जो है यह आप लोगों के पास टेबल है discount code की तो आप लोगों ने discount code में से percentage निकाला और यहाँ पर percentage के अंदर डाल दिया where code is discount code and is active equals to one and start date जो है वो get date से और end date से जो है बड़ी और सोटी होनी चाहिए यह आप लोगों पता है if discount percentage is not null अगर discount percentage is null नहीं है तो आप लोग begin update order कर सकते हैं और उस order में आप लोग discount जो है वो apply कर सकते हैं यह भी simple query update order करना है तो apply upload जो है वो कर सकते हैं